Hello everyone, welcome to my channel all about hair. कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारा सा हेयर कट जो मैं आपको आज अपनी इस video में सिखाने वाली हूँ। बहुत ही सिंपल टेक्निक के साथ है और यहाँ पर मैं आपको ड्रायर के बिना किस तरीके से आप बहुत ही जल्दी कर्ल कर सकते हो हेयर को, बहुत सिंपल सिंपल टेक्निक बताऊंगी। इस video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। video अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, channel को सब्सक्राइब करिएगा, फ्रेंड के साथ share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Facebook page को फॉलो करिएगा और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलते हैं अपनी video की तरफ। आप इनकी लेंथ देख सकते हो कितनी लॉन्ग है और बालों में वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है, बट इन्हें थोड़े शॉर्ट चाहिए तो मैं इनसे पूछ कर कट करने वाली हूँ कि कितने शॉर्ट चाहिए। हेयर को अच्छे से गीला कर लेंगे, कटिंग शीट लगा लेंगे और उसके बाद क्लाइंट से पूछ कर इतनी लेंथ निकाल देंगे। आपको जो भी रफ लगते हैं वो निकालेगा। और यहाँ पर मैं यू कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे स्ट्रेट कट में भी कर सकते हैं, वी में भी कर सकते हैं, बट you में करने से वॉल्यूम बना रहता है और स्ट्रेट में भी वॉल्यूम रहता है। We cut में बहुत ही पतले हो जाते हैं हेयर। अब यहाँ पर सेक्शन बांध लेंगे, दो सेक्शन मैंने ऊपर बांध दिया है और थर्ड सेक्शन मैंने नीचे छोड़ा है, जैसे कि हम पहले अपना Step Hair Cut करते थे। और आपको पता है स्टेप कट में हम सीधी फिंगर रखते थे और तब कट करते थे जिसमें कि हमें सीधा सीधे आ, मिलता था हमारे स्टेप। लेकिन जब हम इस तरीके से फिंगर रखते हैं तो यहाँ पर हमें लेयर वाला लुक भी मिलता है साथ में। मैं यहाँ पर आपको कोई डिग्री नहीं बताने वाली हूँ। अगर आप डिग्री टेक्निक से सीखना चाहते हैं तो मैंने अपने channel पर पहले video अपलोड की हुई है, उन्हें देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं बिगनर्स के लिए सिंपल टेक्निक बता रही हूँ क्योंकि उन्हें डिग्री इतनी अच्छी अच्छे से समझ नहीं आने वाली है। दोनों तरफ से करेंगे और बीच का भी सेक्शन कट कर देंगे। और यहाँ पर गाइडलाइन का प्रॉपर ध्यान रखना है आपको, वरना आपको समझ नहीं आएगा कि कैसे कट हो रहे हैं। अब मैंने सेकंड सेक्शन खोला है, बट यहाँ से जो नीचे वाले कटे हुए हेयर थे इन्हें आगे करूँगी और फिर इन्हीं में से एक गाइडलाइन उठा उठा लूँगी, उन बालों में मिक्स करूँगी और फिर कट कर दूँगी। तो इससे बहुत आसान रहता है क्योंकि अगर आप गाइडलाइन नहीं उठाएंगे तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि नीचे के बाल कितने लॉन्ग थे और ऊपर वाले बाल मैं कितने कट करूँ। तो यहाँ पर गाइडलाइंस का ध्यान रखते हुए आपको कट करना है। ये हमारे देख रहे हो सेक्शन किस तरीके से कटते जा रहे हैं। अब बीच में से भी कट कर देंगे। ये हमारे दो सेक्शन कट चुके हैं और साइड वाला भी ले लेंगे। अब एक बार दोबारा से मैं आपको बता देती हूँ, ट्रिम करना है। जब भी आपको छोटे बड़े बाल दिखाई दें तो उन्हें बराबर ज़रूर करना है इस तरीके से। अब हमारे ये दो सेक्शन कट चुके हैं। अब हम ले लेंगे ऊपर वाला सेक्शन। ये गाइडलाइन उठाई है, आप देख सकते हो इस तरीके से उठानी है। और अब इसे भी आप ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और गाइडलाइन से मिक्स करते हुए कट करेंगे। देख सकते हो यहाँ पर है हमारी गाइडलाइन और इसी के अकॉर्डिंग हमें कट करना है बिल्कुल ऐसे। बहुत सिंपल टेक्निक है, आपको बहुत आसानी से आ जाएगा। पहले भी मेरे channel पर बहुत सारे video हैं, आप उन्हें देख लीजिएगा और देख देख कर अच्छे अच्छे कट कर सकते हैं।
इसे भी इस तरीके से कट कर दीजिएगा। और आपको फ्रंट से भी करने की ज़रूरत नहीं है, ये हेयर कट जो मैं सिखा रहा हूँ, बहुत सिंपल तरीके से किया गया है। देख सकते हो कितने सारे अच्छे अच्छे स्टेप आ गए हैं पूरे ऊपर से नीचे तक। एक ही बार में ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी। अगर आप चाहते हैं थोड़ा शॉर्ट और हो जाए, यानी ऊपर से और ज़्यादा शॉर्ट स्टेप मिले आपको तो यहाँ वी शेप का एक बनाइएगा और इस तरीके से कट कर दीजिएगा। तो और ऊपर तक आपके स्टेप आ जाएँगे, ये देख सकते हो। और इससे आपको फ्रंट में हेयर कट करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है और आपका हेयर कट बहुत जल्दी हो जाता है। लगी होगी ना आपको एकदम सिंपल टेक्निक, बिल्कुल सिंपल तरीके से। ये देख सकते हो, मैंने हेयर को पीछे ही कट करके किया था, बट फ्रंट में भी इनके हेयर कितने अच्छे से कट का लुक आ गया है। और यहाँ पर मैंने किया है थोड़े से चिन एरिया से नीचे। जब आप फ्रंट से करते हैं तो अपने क्लाइंट से पूछ के कीजिएगा कि उन्हें शॉर्ट चाहिए तो अपने लिप्स एरिया से कर लीजिएगा या फिर चिन एरिया से। और पीछे आप देख सकते हो इनका ये लुक मिलता है आपको। जब क्लैच करते हैं तो ये लुक मिलता है और पोनी करते हैं तो आपको ये लुक मिलता है और ओपन करते हैं तो आपको ये लुक मिलता है। विदाउट ड्रायर है ये, ड्रायर करके देखते हैं कितना अच्छा लुक मिलने वाला है हमें इस हेयर कट का। यहाँ पर सेक्शन बांधेंगे, मैं आपको बिल्कुल सिंपल टेक्निक बताने वाली हूँ। एक एक स्टेप करके ड्रायर नहीं करना है हमें, जैसे हम करते हैं। हाँ, आप क्लाइंट से चार्ज एक्स्ट्रा ले रहे हैं तो उसे ज़रूर प्रॉपर वैसे करके दीजिएगा, बट ये टेम्परेली बता रही हूँ कि आपके क्लाइंट को हेयर कट दिखाई दे जाए और कम चार्ज में उनका भी काम हो जाए। इस तरीके से तीन सेक्शन बांध लेंगे। आप चाहे तो इसे फिंगर पे ही रखिएगा, वरना आप चाहे तो इसे अच्छे से इसी तरीके से क्लिप के जरिए रोक लीजिएगा और तीनों पे एक साथ ड्रायर चलाएगा गर्म करके। बहुत जल्दी कर्ल हो जाते हैं, लेकिन जिसके ज़्यादा सिल्की हेयर है तो उनके नहीं होगा, लेकिन जिनके कर्ल हेयर है उनके इजीली हो जाएगा। इस तरीके से आप क्लिप लगाकर यहाँ पर रोक देंगे और तब करिएगा बिल्कुल अच्छे से ड्रायर। तो आप देखेंगे जब आप इन्हें छोड़ेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से ड्रायर हो जाएगा। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और जल्दी जल्दी हो जाता है। तो ये तो सिंपल सिंपल ट्रिक है जो बहुत ही आसानी से हो जाती हैं। ये देख देख लीजिए, कर्ली हेयर में बहुत जल्दी होता है ऐसे। आप ये देखिएगा कितना अच्छा हो जाएगा हमारा एक ही बार में। देख सकते हो हमने एक एक सेक्शन लेकर नहीं किया है बिल्कुल भी कि पतले पतले बाल ले लेकर ड्रायर करें और फिर लुक आए। देख सकते हो इस तरीके से आप पोनी करेंगे। अब ये सेकंड है हमारा, इस तरीके से आप पोनी बनाएगा ऊपर की तरफ और यहाँ से ऐसे गर्म ड्रायर करके चला दीजिएगा तो ये भी अपने आप ही फोल्ड हो जाते हैं। मैंने पहले भी ये टेक्निक आपके साथ शेयर की हुई है, काफ़ी अच्छी लगेगी आपको, आप ट्राई करके भी इसे ज़रूर देखिएगा। बहुत अच्छे तरीके से इससे बाल कर्ल हो जाते हैं और काफ़ी अच्छा वॉल्यूम मिलता है, आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। ये देखिएगा कितना अच्छा लुक आ रहा है मेरे हेयर कट का। आपको भी अच्छा लगे क्योंकि देखो हेयर कट तो बहुत अच्छे अच्छे हैं, काफ़ी मेहनत से करोगे, टाइम लगा लगा के करोगे और आपका क्लाइंट चार्ज नहीं देगा या आपको लगेगा कि इतने घंटे मैंने हेयर कट में लगाए तो कोई बेनिफिट नहीं है। हाँ, आपको लगता है कि ये हेयर कट जल्दी हो जाएगा और अच्छा लगेगा, आपके क्लाइंट को पसंद आएगा तो ज़रूर ये टेक्निक यूज़ करिएगा।
अब थर्ड टेक्निक है यहाँ पर इस तरीके से फिर से पोनी कर लीजिएगा और आपके पास प्रेसिंग मशीन है तो उससे इस तरीके से नीचे की तरफ फोल्ड कर दीजिएगा, इससे बहुत अच्छा होता है और लॉन्ग टाइम तक टिका रहता है। तो ये तो बिल्कुल हमारा जो ड्रायर में एक एक लेयर करके लेते हैं वो वाला लुक आ जाता है। इनका अगर ब्लो ड्रायर करते तो इनके बालों में वॉल्यूम बहुत अच्छा है। अगर किसी के पतले बाल है तो उनमें आप उसी तरीके से करिएगा। अब आप देख सकते हो कितने अच्छे हेयर लग रहे हैं। मैंने तीन टेक्निक आपको बता दी, आपको कौन सी अच्छी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा। और नए नए मेकअप वीडियो आपको दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छे होंगे डार्क स्किन पर। आपको इनका हेयर कट कैसा लगा, मेरा करने का तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा। चैनल को सब्सक्राइब करेगा, फ्रेंड के साथ शेयर करेगा। और देख सकते हो हर तरीके से ये हेयर कट अच्छा लगता है। आपको video अच्छा लगा तो लाइक करेगा। मिलूंगी अपने नेक्स्ट video में कुछ नया और अच्छा लेके, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.